प्रधानमंत्री Narendra Modi इस समय Glasgow में हैं और वहां भारतीय समुदाय से उनकी मुलाकात हो रही है। भारतीय मूल के लोग जो वहां मौजूद हैं वो उन्होंने आकर प्रधानमंत्री से मुलाकात की है। इस दौरान आप देख रहे हैं इस शिष्टाचार मुलाकात में छोटे बच्चे भी शामिल हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi उनको मिलकर आ, उनका हालचाल पूछ रहे हैं, उनकी बातें सुन रहे हैं और उनका हौसला भी बढ़ा रहे हैं। Glasgow में भारतीय समुदाय से मुलाकात करते प्रधानमंत्री Narendra Modi. और आप जानते हैं इससे पहले उन्होंने G20 Summit में हिस्सा लिया। वो इटली जब पहुंचे तो उन्होंने कई अहम मुलाकातें की और उनमें एक विशिष्ट मुलाकात उनकी पोप के साथ भी थी। और अब Glasgow वो पहुंचे हैं। एनवायरनमेंट पूरी दुनिया में चिंता का सबब है, क्या किया जाना चाहिए, climate change से कैसे निपटा जाना चाहिए, ब्रेनस्टॉर्मिंग पूरी दुनिया में इसको लेकर हो रही है। और तो और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ने यह भी कहा है कि अगर Glasgow से इसका रास्ता नहीं निकला तो फिर कुछ नहीं हो सकता। जाहिर है Glasgow इस समय पूरी दुनिया की निगाहों का मरकज है और प्रधानमंत्री Narendra Modi जब Glasgow पहुंचे हैं तो वहां भारतीय मूल के जो लोग मौजूद हैं उनसे मुलाकातें कर रहे हैं। पूरी दुनिया में फैले हुए भारतीय, उनका नजरिया अहमियत रखता है, देश को लेकर वो क्या सोच रहे हैं अहमियत रखता है। आप, आप जानते हैं प्रधानमंत्री पहले भी कह चुके हैं कि हर एक भारतीय इस देश का एक तरीके से दूत है। वो जहां भी है वो भारतीयता की पहचान है, भारतीयता का प्रतिनिधित्व कर रहा है और इस लिहाज से भारतीयों से मुलाकात, उनसे संदेशों का आदान प्रदान बेहद अहम है। और इसमें आप देख रहे हैं हर आयु वर्ग के लोगों के साथ उनकी मुलाकात हो रही है। इसमें बुजुर्ग भी हैं, इसमें युवा भी हैं, बच्चों ने भी आकर मुलाकात की है और हर आयु वर्ग के लोगों से उनकी बात सुनते हुए, उनसे अपनी बात कह, कहकर आ, मिलते हुए, अभिवादन स्वीकार करते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi. इंडियन डायस्पोरा के साथ भारतीय प्रधानमंत्री की मुलाकात। आप जानते हैं खासतौर से प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर जहां भी विदेश में भारतीय बसे हुए हैं, जब भी वो अपने बीच प्रधानमंत्री Narendra Modi को पाते हैं तो उनका उत्साह एक अलग स्तर पर होता है और वो Glasgow में भी दिखाई दे रहा है। उनके पहुंचने पर आप जानते हैं यहां पर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 ये मुलाकात उनकी यहां इसी संदर्भ में वो यहां पहुंचे हुए हैं और इस दौरान इंडियन डायस्पोरा से उनकी मुलाकात।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।